जो अगनिवीर योजना जो है यह आर्मी के अंदर से नहीं आई है और मुझे नाम भी पता कि अजीर दोबल जी ने यह योजना आर्मी पे ठोपी है मगर हिंदुस्तान का युवा जो चार बजे दोड़ता है आर्मी में भड़ती होने के लिए दोड़ता है वो आपकी बाद से सहमत नहीं है उनने हमसे कहा कि पहले हमें पंद्रा साल की सर्विस मिलती थी पेंशन मिलती थी अब चार साल के बाद हमें निकाल दिया जाएगा कुछ नहीं मिलेगा पेंशन नहीं मिलेगी senior officers ने कहा कि हमें तो लगता है कि ये जो अगनिवीर योजना है ये आर्मी के अंदर से नहीं आई ये कहीं और से आई है ये RSS से आई है हो मिनिस्ट्री से आई है ये senior army के लोगोंने कहा है मैं नहीं कहना है कि हमें लगता है कि ये ये आर्मी के उपर ये योजना थोपी गई है और ये आर्मी को कमजोर करेगी आर्मी के जेनरल्स ने हमें का जो रिटायर्ड है उन्होंने हमें का राहूल जी हजारों लोगों को हम हत्यार की ट्रेनिंग दे रहे हैं और फुर थोड़ी देर बाद उनको समाज में डाल रहे हैं बेरोजगारी है समाज में हिंसा बढ़ेगी तो उनके मन में था कि ये जो अगनी वी रियोजना जो है ये आर्मी के अंदर से नहीं आई है और मुझे नाम भी बता कि अजीड दोवल जी ने ये योजना आर्मी पे थोपी है क्यों नहीं ले सकते हैं बिलकुल ले सकते हैं पार्लिमन में थोड़ी हैं क्यों नहीं ले सकते हैं क्या बात करो तो इंट्रेस्टिंग बात ये हैं इंट्रेस्टिंग बात इंट्रेस्टिंग बात ये है कि मैंने फिर प्रेजिडेंट्स एड्रेस पढ़ा देश के सब योगा अगनिवीर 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 बोल रहे हैं कह रहे हैं कि यह आर्मी के उपर थोपा गया है हमें नहीं चाहिए आर्मी के लोग कह रहे हमें नहीं चाहिए जैसे मैंने कहा आर्मी को लगता है कि होम मिनिस्ट्री ने इनके उपर ठोपा है आरेसेस ने इनके उपर ठोपा है ठोपा है तो ये आवाजें आ रही हैं अब मैंने आपका बढ़िए तो तो एक फरक तो मुझे मुझे एक फरक दिखा प्रेजिडेंस अड्रेस में प्रेजिडेंस अड्रेस में बहुत सारी चीज़ें बोली गए अगनिवीर के लिए एक लाइन थी एक शब्द एक बार अगनिवीर शब्द का प्रयोग किया गया और वो भी अगनिवीर योजना हमने दी उससे जाड़ा कुछ नहीं बोला कहां से आई कौन लाया किसको फाइदा होगा यह नहीं बोला बेरोजगारी शब्द ही नहीं था उसमें आपने देखा होगा बेरोजगारी शब्द ही नहीं था प्रेजिदेंट्स अडरेस में मेंगाई शब्द ही नहीं था तो जो यात्रा में हमें सुनने को मिला अगनिवीर मेंगाई किसान बेरोजगारी प्रेजिदेंट्स अड्रेस में था ही नहीं